हाय, काफ़ी लोगों ने मुझे कहा है कि आप अभी तक photography तो बहुत सारी सिखा दी आपने अपने चैनल में, तो यार फ़ोटोज़ को एडिट भी तो करना है। पहले आप मुझे ये बताइए कि एडिटिंग इतना वैल्यूएबल क्यों है? फ़ोटोज़ खींचना ही तो एक आर्ट है। A photo, one photo can speak one thousand words. एक फ़ोटो एक हज़ार शब्द कह सकता है, इतनी उसमें ताकत होती है। तो फिर हम एडिटिंग की बात क्यों करते हैं? आप एडिटिंग से आज के ज़माने में अगर आप ऐसा बोलो मुझे एडिट नहीं करना है, ऐसा हीरोगिरी नहीं मत करो। आज के ज़माने में जब आप कोई भी फ़ोटो एडिट करते हो तब आप उस फ़ोटो को और भी बेहतर, उसमें और भी इमोशन, उसमें और भी जान डाल सकते हो, उसको और एनहेंस मतलब और भी बेहतर अच्छा दिखा सकते हो। और यही नहीं कि आपने उस चीज़ को अच्छा दिखाया, पर जो आपका क्लाइंट है उसको भी उस चीज़ को अच्छा लगना चाहिए। आज के इस video में हम how to edit wedding photos in Lightroom के बारे में बात करने वाले हैं। ये पूरा का पूरा video एक ऐसा व्लॉग जैसा होगा जहाँ पे हम एक्चुअली आपको दिखाएंगे कि हम कैसे फ़ोटोज़ को एडिट करते हैं एंड कैसे आप भी उसको एडिट कर सकते हो। एंड मैं जानती हूँ कि गिव अवे तो होना चाहिए, एक फ्री गिफ्ट। इसके लिए हम लोग ने ये पूरे video देखने के बाद आपको एक गिव अवे दिया है जहाँ पे आप lightroom के प्रीसेट्स जो होते हैं उसको यूज़ कर सकते हो, पर उसके लिए आपको ये पूरा video देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। फ़ोटो एडिटिंग करने के लिए दो सॉफ्टवेयर्स होते हैं, एक होता है lightroom, दूसरा होता है Photoshop. Lightroom बाद में आया था और Photoshop पहले। सालों से लोग इसको डिजिटल इमेजिंग कहते हैं, मतलब कोई भी फ़ोटो को ज़्यादा अच्छे से डिजिटलाइज्ड वे में उसको एनहेंस और बेहतर करते हैं और उसको हम लोग एडिटिंग कहते हैं। पहले तो और अभी भी लोग Photoshop यूज़ करते हैं। ज़्यादातर लोग वेडिंग एल्बम्स में या ग्राफिक्स बनाने में या फ़ोटो को मैनिपुलेट करने में Photoshop यूज़ करते हैं, पर Lightroom से आप color correction कर सकते हो, उस चीज़ को और निखार सकते हो, उस चीज़ में एक इमोशन डाल सकते हो। मैं ये पूरा video ना स्पेसिफिकली उस वेडिंग फोटोग्राफर की बात कर रही हूँ जो ये video देख रहा है, कैंडिड photography में इंटरेस्ट रखता है और अपने wedding photos में वो लुक और फील देना चाहता है। तो जब हम फ़ोटोज़ की एडिटिंग की बात करें तो आपको ये प्रोसेस चालू कैसे करना है? देखिए, आप एक वेडिंग में जाओगे, आप हज़ारों फ़ोटोज़ खींचोगे। क्या आप ये सारे फ़ोटोज़ को Lightroom करोगे? नहीं नहीं नहीं, जो फ़ोटोज़ एक्चुअली Lightroom के लायक है उसको करना होता है। तो जब एक शादी में आप हज़ार दो हज़ार फ़ोटोज़ खींचते हो, उसमें से कुछ सौ दो सौ फ़ोटोज़ आपको सिलेक्ट करने हैं। सिलेक्ट करते वक्त आपको ये सारे फ़ोटोज़ को पहले तो दो बार देखना चाहिए, देखना चाहिए कि सबसे बेस्ट फ़ोटो कौन सा है। अब ये बेस्ट फ़ोटो कौन सा है वो आप कैसे डिसाइड करोगे?
सिंपल है, जहाँ पे वो कपल का एक्सप्रेशन, वहाँ पे वो ब्राइड का you know वो वो उसकी आँखें या उसका जो एक्सप्रेशन है वो सबसे बेस्ट रहा, या फिर वो जो मोमेंट है ना जो आपने कैप्चर की है वो बहुत ही अमेजिंग रही, वहाँ पे जो लाइटिंग सिचुएशन है वो बहुत ही अच्छा रहा, जो कलर्स है फ़ोटो में वो अच्छा रहा, या फिर वो जो इमोशन या वो स्टोरी है वो फ़ोटो में वो बहुत अच्छी है। आप डिसाइड कर लेते हो यार ये फ़ोटो ना, इसका जो एक्सप्रेशन है, इसकी जो इमोशन है सबसे बेस्ट है, ये एक अच्छा फ़ोटो है। इसके बेसिस पे आप उस फ़ोटो को सिलेक्ट करते हो। तो ये पूरी शादी में से कुछ 100-200 फ़ोटोज़ ऐसे होते हैं जो ये हज़ारों के फ़ोटोज़ में से निखर के उभर के बाहर आते हैं, पर आप उसको एडिट करके एकदम अलग लेवल पे, next level पे लेके जा सकते हो और इसके वजह से आप एज अ फोटोग्राफर आपकी एक स्टाइल भी क्रिएट कर सकते हो। आप देखते हो इंस्टाग्राम पे कितने फोटोग्राफर्स कितने फ़ोटोज़ डालते हैं, पर अगर एक ही फोटोग्राफ मतलब एक ही ब्राइड का फ़ोटो हर फोटोग्राफर कुछ अच्छा अलग डाले तो अलग ही दिखता है, क्योंकि उसने उस फ़ोटो को एडिट अलग ढंग से किया था, उसमें उसने एक अलग ढंग की प्रीसेट डाली थी या इफ़ेक्ट डाली थी, जिसके वजह से उसका एक सिग्नेचर स्टाइल बनता है अपने फ़ोटोज़ को एडिट करने का और क्लाइंट के सामने प्रेजेंट करने का। तो जैसे ही आप ये सारे फ़ोटोज़ सिलेक्ट कर लेते हो, ये सारे फ़ोटोज़ को ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप Lightroom में उतार सकते हो। जैसे ही आप Lightroom में आते हो, ये सारे फ़ोटोज़ आपको दिख जाते हैं और आप उसको डेवलप से, मतलब ल-, पहले लाइब्रेरी में था, अब उसको डेवलप पे लेके आए और फिर यहाँ पे इस सारे फ़ोटोज़ को एडिट करना होता है। आप एवरी फ़ोटो मतलब एक एक फ़ोटो ले और उस फ़ोटो को पहले तो उसका बेसिक color correction कर दे। बेसिक color correction करने के बाद ये समझे कि ये फ़ोटो में क्या अच्छा है और क्या बुरा। जो एलिमेंट्स सबसे बेस्ट लग रहे हैं उस एलिमेंट्स को रखें और बाकी के जो नड रहे हैं या अच्छे नहीं लग रहे वो एलिमेंट्स को हटाने की कोशिश कीजिए और ध्यान एक सब्जेक्ट का उस पे ही डालें और जो व्यूअर है उसका पूरा ध्यान उस सब्जेक्ट पे डालें जहाँ पे आप उसको डालना चाहते हैं। अगर एक फ्रेम में अगर एक दुल्हन रो रही है तो पूरा का पूरा कंसंट्रेशन उस पे चला जाए और पीछे, पीछे लोग ऐसे ही वहाँ पे यहाँ चल रहे हैं ना, वो सारा कुछ निकल जाए। आपको ऐसा कुछ एडिटिंग करना है। जब आप ये सारे फ़ोटोज़ वन बाय वन देखें तो हर फ़ोटो में एक अलग स्टोरी होगी, हर फ़ोटो में एक अलग लाइटिंग होगी और हर फ़ोटो में एक अलग color correction होगा, तभी जाके कुछ नया और इंटरेस्टिंग दिखेगा। काफ़ी लोग एक वो, अ, इफ़ेक्ट बना के सब में कॉपी पेस्ट कर देते हैं, जिसके वजह से कुछ डिफरेंस समझ में भी नहीं आता है एंड वो एक जैसा एकदम ही you know basic correction लगता है। पर जो करेक्शन की मैं बात कर रही हूँ वो होता है next level का एकदम ही इमोशन वाला हाईली एडिटेड फ़ोटो।
तो जब आप Lightroom में ये सारे फ़ोटोज़ को लेते हो तो हर फ़ोटो में एक इफ़ेक्ट या एक जान डालने की ट्राई करो। वो आप कैसे करोगे? आप पहले बेसिक करेक्शन करके, फिर उसके नीचे जो आरजीबी मॉडल दिया है उसके साथ उसको यूज़ करके, उसके अंदर दिया है स्प्लिट टोनिंग। वो स्प्लिट टोन तो मैं इतना यूज़ करती हूँ, बात जाने दो। स्प्लिट टोनिंग के साथ आप जो ह्यू सैचुरेशन का बैलेंस है कि आप हर कलर को ऊपर या नीचे लेके जा सकते हो, आपके पास एक वाइब्रेंस का ऑप्शन है और सैचुरेशन का ऑप्शन है, इसको आप यूज़ कर सकते हो। ये सारी जो एलिमेंट्स मैं आपको बोल रही हूँ ये सबसे मेन चीज़ें हैं। अगर आप इस टूल को जितना इसके साथ खेलोगे, जितना हर फ़ोटो में प्रैक्टिस करोगे, उतना आपको समझ में आ जाएगा कि आपको इस फ़ोटो में क्या जान डालनी है। आप मेरी ये स्क्रीन पे ये पूरा प्रोसेस अब से यहाँ से देख सकते हो। तो इस video में आप समझ तो गए हो कि कैसे आप फ़ोटोज़ एडिट कर सकते हो और अपने फ़ोटो में एक सिग्नेचर स्टाइल डाल सकते हो, एक इमोशन को या उस चीज़ को अच्छे से हाईलाइट कर सकते हो। एंड मैं इस video में एज प्रॉमिस्ड एक ऐसे प्रीसेट्स देने वाली हूँ जिसके वजह से आपकी ये लाइफ और आसान हो जाएगी और आप अच्छे प्रीसेट्स आपके क्लाइंट को यूज़ करके दे भी सकते हो। एंड कमेंट सेक्शन में या इंस्टाग्राम पे डीएम करके आप हमको ये बताइए कि photography आपके लिए क्या मायने रखती है। एज अ फोटोग्राफर आपको photography में क्यों इंटरेस्ट जागा और आपकी स्टोरी क्या है और आप एक क्यों एक अच्छे वेडिंग फोटोग्राफर बनना चाहते हो। जो स्टोरी सबसे बेस्ट रहेगी और हमें बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, ऐसे कुछ दस लोगों को ये टॉप अच्छे प्रीसेट्स, माइंड you बहुत अच्छे प्रीसेट्स है, बेस्ट से बेस्ट फोटोग्राफर्स ये प्रीसेट्स को यूज़ करते हैं, उनको हम ये प्रीसेट्स गिफ्ट करेंगे। तो वी आर होपिंग कि आप ये सारी स्टोरीज हमको शेयर करोगे, डीएम कर सकते हो या तो फिर कमेंट में लिख सकते हो। और गिव अवे तो आपने ले लिया, तो मतलब क्या इस चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब नहीं करोगे? वो रूटीन काम तो यार कर लो, वो तो आपको करना ही पड़ेगा। एंड तब तक के लिए thank you so much, see you soon.